हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The e nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI-01 Lesson 17 परिवर्तित रोमन साम्राज्य के बारे में पढ़ने वाले हैं। दोस्तों, परिवर्तित रोमन साम्राज्य या परिवर्तित रोमन संसार दोनों एक ही है, ठीक है, कंफ्यूज मत होइएगा। ये लेसन थोड़ा बड़ा होने वाला है, लेंथी है, तो इसको मैंने टोटल चार सेगमेंट में बांटा है और चारों सेगमेंट को अगर आप पढ़ते हो तो ऑलमोस्ट आपका जो ये चैप्टर है क्लियर हो जाएगा, बुक के क्वेश्चंस भी कवर हो जाएंगे और कुछ चीज़ें जो छूट रही हैं आपको उसके बाद वीडियो देखने के बाद आपको रफ रीडिंग करनी पड़ेगा, जिससे वो पूरा ये जो चैप्टर है क्लियर हो जाए। चलिए, कौन कौन से चार सेगमेंट हैं हम बात करें उसके बारे में। तो सबसे पहले हम बात करेंगे परिवर्तित रोमन साम्राज्य के बारे में कि किस प्रकार से रोमन साम्राज्य परिवर्तित हुआ और कौन कौन सा राजा किस प्रकार से लीड किया रोमन साम्राज्य को, ये हम फर्स्ट सेगमेंट के अंदर में पढ़ेंगे। जो हमारा दूसरा सेगमेंट होने वाला है वहाँ पे हम बात करेंगे रोमन राज्य के बारे में, उनकी प्रशासन व्यवस्था के बारे में, ठीक है, उनके अर्थव्यवस्था के बारे में, किस प्रकार से उनकी अर्थव्यवस्था लीड कर रही थी, सेना किस प्रकार का था, नागरिक प्रशासन व्यवस्था किस प्रकार का था, न्यायिक प्रशासन व्यवस्था किस प्रकार का था, ये सारा कुछ हमारा सेकंड सेगमेंट रोमन राज्य के अंदर में आ जाएगा। और जो तीसरा हमारा सेगमेंट है वो सामाजिक संरचना का है कि रोमन साम्राज्य की सामाजिक संरचना किस प्रकार का था। सामाजिक संरचना रोमन साम्राज्य का बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है और लास्ट ईयर इसमें से जो ये टॉपिक है दास प्रथा का, निम्न वर्ग और दास प्रथा का, ये लास्ट ईयर क्वेश्चन भी पुटअप किया गया था आपके Exam के अंदर में, ठीक है। तो रोमन साम्राज्य के अंदर में हम जब भी बात करें तो, तो दास प्रथा, निम्न वर्ग एक इंपॉर्टेंट टॉपिक के तौर पे देखा जाता है, ठीक है, इसको हमेशा स्टडी किया जाता है, तो हम इसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। तो ये हमारा तीसरा सेगमेंट रहने वाला है। चौथा जो हमारा सेगमेंट है वो धर्म को लेकर है, ठीक है, कि रोमन साम्राज्य के अंदर में जो धर्म व्यवस्था थी वो बहुत ज़्यादा विस्तार हुआ एक टाइम के बाद। रीज़न क्या रहा कि जो शासक थे उनके मन में कहीं ना कहीं धर्म को लेकर डर था, ठीक है, धर्म को लेकर डर था, सत्ता गंवाने का डर था, तो उन्होंने अपने साम्राज्य का विस्तार करने के लिए धर्म का विस्तार करना शुरू किया और धर्म के विस्तार के साथ साथ उनका साम्राज्य रोमन साम्राज्य भी बहुत ज़्यादा विस्तार किया। तो हमारा चौथा सेगमेंट रहेगा ईसाई धर्म का विस्तार, ठीक है। तो ये चार टोटल सेगमेंट में बटकर हम पूरे चैप्टर को क्लियर करेंगे। आपसे रिक्वेस्ट रहेगी वीडियो को लास्ट तक देखें। अगर आपको वीडियो वैल्यूबल लगती है, समझ में आता है, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर करें और चैप्टर वीडियो देखने के बाद चैप्टर को एक बार रफली स्टडी जरूर करें। चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा फर्स्ट सेगमेंट से, रोमन साम्राज्य। दोस्तों, रोमन साम्राज्य की बात करते हैं तो अपने आप में ही एक बहुत बड़ा साम्राज्य के तौर पे रोमन साम्राज्य देखा जाता है, ठीक है। रोमन साम्राज्य अपने आप में बड़े साम्राज्य के तौर पे देखा जाता है। चौवालीस ईसा पूर्व में जूलियस सीजर की मौत होती है, ठीक है, और जूलियस सीजर एक ऐसा नाम था जिसने रोमन साम्राज्य का नींव एक तरह से रखी थी, बहुत ज़्यादा तरक्की किया, ठीक है, और रोमन साम्राज्य का जो अस्तित्व था वो जूलियस सीजर के कारण एक समय पे था, ठीक है। चौवालीस ईसा पूर्व में जूलियस सीजर की मौत होती है। उसके बाद इकतीस ईसा पूर्व के आसपास आकेट विनियम करके नया शासक बनता है और ये जूलियस सीजर का प्रभाव इतना ज़्यादा था कि अपने आप को ये शासक के तौर पर नहीं दिखा सकता था कि मैं सम्राट हूँ, शासक हूँ, ऐसा नहीं दिखा सकता था। तो इसने क्या किया, सीनेट की सहायता से, सीनेट क्या होता है, तो सीनेट एक प्रकार का केंद्रीय मंत्रिमंडल होता है, सीनेट, ठीक है। सीनेट की सहायता से इसने क्या किया, अपने आप को प्रिंसिपे की उपाधि दे दी, ठीक है। प्रिंसिपे की, प्रिंसिपे की उपाधि क्या होता है, प्रिंसिपे मतलब एक तरह का first person of the country, ठीक है, जैसे राष्ट्रपति होता है तो उस तरह से इसने अपने आप को प्रिंसिपे की उपाधि दे दी। जो पहला व्यक्ति है, पहला नागरिक है राज्य का, ये उपाधि देकर उसने वर्क करना स्टार्ट किया। और जितने भी महत्वपूर्ण पद होता हुआ करते थे, ठीक है, जितने भी पोस्ट हुआ करते थे, उन पदों पे क्या किया, निजी लोगों की वहां पे उन्होंने भर्ती स्टार्ट कर दी, निजी लोगों को उसने नियुक्त किया। जो आकेट विनियम था, इसके लिए सबसे बड़ी बात क्या देखी जाती है कि इसने गणतंत्र व्यवस्था को, ठीक है, कायम रखा, ठीक है। गणतंत्र जो व्यवस्था था जूलियस सीजर के टाइम से, उसको इसने कायम रखा। गणतंत्र व्यवस्था के अंदर में क्या होता था, सीनेट को बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस दी जाती थी, फैसले जो लिए जाते थे, डिसीजन लिया जाते थे, तो उसके अंदर में सीनेट का एक बहुत बड़ा रोल होता था। तो इस तरह की व्यवस्था को इसने चालू रखा। उसके बाद में क्या होता है, सीनेट की सहायता से अगस्त की इसकी उपाधि मिलती है, ठीक है। आकेट विलियम को अगस्त की उपाधि मिलती है। अगस्त क्या होता है, तो अगस्त मतलब होता है कि जिसका सूरज कभी अस्त ना हो, ठीक है, अगस्त, और जिसकी पूजा करना एक तरह से पूजा के समान, ठीक है, इसको देवता के समान माना गया कि भाई ये हमारे गॉड है, भगवान है। तो अगस्तस की उपाधि दी गई इसको, और इसको कहा गया कि ये पूजनीय है, पूजनीय की पदवी इसको दी गई कि इसकी हम पूजा करनी चाहिए, ठीक है, समझ में आता है। ये आकेट विनियम के साथ हो रहा है, उसके सीनेट की सहायता से इस तरह से चीजें चल रही हैं। और अगस्त विनियम ने अब क्या किया, मोरक्को, इथियोपिया, मिस्र तथा सीरिया पर कब्जा शुरू किया और सब इन कब्जों के साथ साथ में क्या किया, रोमन साम्राज्य का बहुत बड़े हद तक विस्तार किया, ठीक है। इसकी मृत्यु होती है, मृत्यु होने के बाद इसका दत्तक पुत्र, दत्तक पुत्र क्या होता है, जो गोद लिया हुआ बच्चा, दत्तक पुत्र ताइबेरियम, ठीक है, ताइबेरीमस करके नाम होता है इसका, थोड़ा अजीब अजीब नाम है, ठीक है, और इसका नाम होता है ताई बेरी बेरीमस, ताइबेरीमस। ये ताइबेरीमस क्या होता है, ताइबेरीमस शासक बनता है, इसका दत्तक पुत्र होता है आर्केट विनियम का। और इसके बाद में 180 ईसा तक इसका उत्तराधिकारी, धीरे धीरे क्या होता है, 180 ईसा पूर्व तक का जो पूरा टाइम पीरियड रहता है, इसी वंश का शासन रहता है और कई सारे उत्तराधिकारी इस पे शासन करते हैं। ऑलमोस्ट 20 से ज़्यादा उत्तराधिकारी आते हैं जो शासन करते हैं। अंतिम जो शासक था ऑरियल, अंतिम शासक के तौर पे देखा गया इस वंश का ऑरिलियस। रोमन साम्राज्य सबसे शक्तिशाली समृद्ध साम्राज्य के तौर पे देखा गया कि इसने, इसने बहुत ज़्यादा विस्तार किया, सबसे शक्तिशाली साम्राज्य था, समृद्ध साम्राज्य था। सड़क व्यवस्था यहाँ पे बहुत अच्छी थी क्योंकि परिवहन को इंपॉर्टेंस दी जाती थी, ठीक है, पर सड़क व्यवस्था को बहुत ज़्यादा अच्छे से सुदृढ़ किया गया, ठीक है। सिंचाई व्यवस्था कायम किया गया, सिंचाई व्यवस्था बनाया गया। सिंचाई व्यवस्था बनाने का एक रीज़न ये था कि इनकी अर्थव्यवस्था जो थी वो काफ़ी हद तक कृषि व्यवस्था पे डिपेंड थी, ठीक है। व्यापार पे भी निर्भर थी, पर व्यापार के लिए भी क्या था, कृषि पर जोर दिया जाता था और कृषि के लिए निम्न वर्ग और दासों का उपयोग किया जाता था, जिसके कारण से यहाँ पे सिंचाई व्यवस्था को बहुत ज़्यादा ओके बहुत ज़्यादा निखारा गया, मतलब निखारा गया कि उसको विकास किया गया, सिंचाई व्यवस्था का विकास किया गया। निखारा वर्ड यूज नहीं कर सकते मैं यहाँ पे। आधारभूत जो संरचनाएं होती हैं, आधारभूत जो विकास होता है, आधारभूत जो सुविधाएं होती हैं, उसकी मूल चीज़ें यहाँ पे दी गई। जो जैसे भी बेसिक्स नीड हैं जो लोगों की वहाँ पे जो नागरिक थे, बेसिक्स नीड्स, आधारभूत जो चीज़ें सुविधाएं हैं वो लोगों को यहाँ पे दिया गया, ठीक है। तो इस तरह से चीज़ें चलती हैं दोस्तों। और दूसरी शताब्दी तक की जो राजनीतिक स्थिर स्थिति थी वो बहुत स्थिर रही। दूसरी शताब्दी तक में, दूसरी शताब्दी के टाइम पीरियड में राजनीतिक स्थिर बहुत ज़्यादा स्थिति जो रोमन साम्राज्य के अंदर में थी फिक्स थी, कोई ज़्यादा उसमें हलचल नहीं हो रहा था। पर तीसरी शताब्दी के अंदर में क्या होता है, राजनीतिक स्थिति के अंदर में थोड़ा सा मिश्रित शासन व्यवस्था आता है, क्योंकि कई सारे शासन जो शासक होते हैं वो चेंज होते हैं एक टाइम पीरियड में, फटाफट चेंज होते हैं, उसके कारण से यहाँ पर मिश्रित शासन व्यवस्था देखा जाता है तीसरी शताब्दी से। रोमन साम्राज्य का धीरे धीरे फिर से विस्तार होता है तीसरी शताब्दी के अंदर में, जिसमें सीरिया, फिलिस्तीन फिलिस्तान और अनातोलिया के अंदर में विस्तार होता है, ठीक है। अनातोलिया के सभी राज्यों के ऊपर में यहाँ पर रोमन साम्राज्य का धीरे धीरे विस्तार होने लग जाता है, ठीक है। सौ वर्षों तक जो इनकी अव्यवस्था जैसी स्थिति बनी हुई थी, जब यहाँ पे बीस अलग अलग शासकों ने रोमन साम्राज्य पे राज किया, ठीक है, तो उसके कारण से क्या हुआ, पूरे रोमन साम्राज्य के अंदर में अव्यवस्था जैसी स्थिति बन गई थी, ठीक है। एक तरह का एक व्यवस्था नहीं चल रहा था, तो ये यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है। दो सौ चौरासी के अंदर में, दो सौ चौरासी ईसा के अंदर में क्या होता है, डायक्लीशियन डायक्लीशियन करके शासक बनता है दो सौ चौरासी के अंदर में, और तीन सौ छह में डायक्लीशियन सेवानिवृत्त हो जाता है। और जब डायक्लीशियन की मृत्यु होती है तो उसका जो बच्चे होते हैं वो दो बच्चे होते हैं, दोनों क्या करते हैं, रोमन साम्राज्य को दो पार्ट में डिवाइड करके आपस में बांट लेते हैं और दोनों उस पर राज करते हैं, ठीक है। तो ये हमने पढ़ा इनके रोमन साम्राज्य के बारे में। अब हम राज्य के बारे में पढ़ेंगे, जिसके अंदर हम पढ़ेंगे कि रोमन साम्राज्य किस प्रकार से चला, किस प्रकार से उसको रेगुलेट किया गया, ये हम पढ़ेंगे। ये आपको समझ में आया होगा, ठीक है। ये मैंने रफली जो आपके बुक में था वहां से पॉइंट्स उठा के मैंने आपको सिर्फ समझाने के लिए बताया कि इस तरीके से चीजें चल रही हैं, जिससे आपको क्लियर हो इमेज कि रोमन साम्राज्य है क्या। आप अगर अगर बुक से पढ़ोगे तो आपको बहुत सारे नाम्स मिलेंगे जो बुक में आपको दिए गए हैं कि ये राजा बना, एक एक राजा का पूरा डिटेल दिया गया है। मैंने पूरा डिटेल यहाँ पे यूज़ नहीं किया, नॉर्मल जो मुझे जरूरी लगा वो मैंने आपको यहाँ पे बताया है। तो मैं आपको सजेशन करूँगा कि सजेस्ट ये करूँगा कि एक बार आप बुक को जरूर पढ़ें। इस वीडियो को देखने के बाद आपको जो चीज़ें समझ में आती हैं उसके बाद में एक बार रफली बुक को स्टडी जरूर करें, जिससे आपको चीज़ें समझ में आए कि हाँ ये वाला पॉइंट यहाँ पे बताया था मैंने और यहाँ पे ये वाला पॉइंट है। इस तरह से रिकनेक्ट आपस में हो जाएंगे सारे पॉइंट्स, ठीक है, समझ में आता है। चलिए हम अगले पॉइंट्स की ओर बढ़ते हैं। दोस्तों अगर कुछ समझ में ना आए, अगर किसी को कुछ प्रॉब्लम हो, कन्फ्यूजन हो, तो आप कमेंट कर सकते हो, मैं आपको व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक दे दूंगा, वहाँ से आप मुझे डायरेक्टली कुछ भी क्वेश्चन हो डायरेक्टली पूछ सकते हो, या फिर आप डिस्क्रिप्शन में जाइए, वहाँ पे सभी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के लिंक्स दिए हुए हैं, वहाँ से भी आप डायरेक्टली मुझसे क्वेश्चंस पूछ सकते हो।
यहाँ पे हम दूसरे सेगमेंट की बात करें तो दूसरे सेगमेंट में आता है रोमन राज्य के बारे में, राज्य पर और प्रशासन व्यवस्था के बारे में कि उनका राज्य और प्रशासन व्यवस्था किस प्रकार का था। तो राज्य और प्रशासन व्यवस्था की मैं बात करूँ तो दो सौ चौरासी ईसा के अंदर में क्या होता है, पेकस, जो पेकस होता है, पेकस रोमाना, उसका युग समाप्त हो, समाप्त होता है। ठीक है, दो सौ चौरासी में पेकस रोमाना का युग समाप्त हो जाता है। ठीक है, पेकस रोमाना कौन था? तो पेकस रोमाना एक प्रकार का शासक था, ठीक है, रोमन साम्राज्य का, उसका युग समाप्त होता है, उसकी मृत्यु होती है और उसके बाद दूसरा युग शुरू होता है। सौ वर्षों तक जो इनकी अर्थव्यवस्था थी, जो उनकी व्यवस्था थी, वो अव्यवस्था जैसी स्थिति स्थिति में रहता है। अव्यवस्था मतलब एक प्रॉपर सुचारू रूप से चलने वाली प्रशासन व्यवस्था नहीं कायम कर पा रही थी रोमन साम्राज्य। रीजन क्या था कि उत्तराधिकारियों की जो स्थिति थी बहुत कमजोर मानी जा रही थी, बार बार नए नए शासक आ रहे थे, बीस से भी ज़्यादा शासकों ने वहाँ पे शासन किया। इसके कारण से जो उनकी सौ वर्ष से भी ज़्यादा तक की जो समय रहा वो अव्यवस्था के अंदर में देखा जाता है। इस टाइम पीरियड के अंदर में जो अव्यवस्था वाला टाइम पीरियड था वहाँ पे 20 से अधिक शासकों ने वहाँ पे शासन किया। ठीक है, दो सौ चौरासी के अंदर में डायक्लीशियन के हाथ में सत्ता जाती है। दो सौ चौरासी में जैसे ही पेकसस का मृत्यु होती है, पेकसस का शासन खत्म होता है, वहाँ पे डायक्लीशियन के हाथ में सत्ता आ जाती सत्ता आ जाती है। और डायक्लीशियन कौन था? तो डायक्लीशियन एक ऐसा व्यक्ति के तौर पर उभर कर आता है जिसने स्थिरता लाता है रोमन साम्राज्य के अंदर में, रोमन साम्राज्य की जो व्यवस्था थी उसके अंदर में स्थिरता बनाता है, प्रशासन व्यवस्था को बहुत ज़्यादा मजबूत करता है, सुदृढ़ करता है। ठीक है, और रोमन साम्राज्य को, पूरे रोमन साम्राज्य को वो टोटल चार भागों में बांट देता है। चार भागों में बांट कर क्या करता है, एक भाग तो वो अपने पास में रख लेता है और बाकी तीन भाग अलग अलग सम्राटों को दे देता है। तीन भाग सम्राटों को देकर उनको कहता है तुम अपने हिसाब से रेगुलेट करो। पर तीनों जो साम्राज्य, जो तीनों जो सम्राट होते हैं वो किसके प्रति उत्तरदायी होंगे? तो डायक्लीशियन के प्रति उत्तरदायी वो माने जाएंगे। इस तरीके से ये प्रशासन व्यवस्था वो कायम करता है। पूर्वी हिस्से को हमेशा अपने पास रखा, ठीक है, पूर्वी हिस्से को उसने अपने पास रखकर बाकी तीन हिस्से उसने दूसरे सम्राटों को दे दिए। उसका जो व्यक्तित्व था वो बहुत ज़्यादा प्रभावशाली था और कभी भी उसके टाइम पीरियड में प्रशासन व्यवस्था के अंदर में कोई समस्या नहीं देखने के लिए मिलती है। तीन राज्यों के अंदर में बंटने के बावजूद भी जो रोमन साम्राज्य था उसका विकास देखने के लिए मिलता है, उसका विस्तार हमें देखने के लिए मिलता है। तीन सौ छह के करीब में, तीन सौ छह ईसा के करीब में डायक्लीशियन क्या होता है, वो सेनावृत्त होता है, रिटायर हो जाता है भाई, वहां से वो रिटायरमेंट लेता है। और राजवंशों की जैसी ही रिटायरमेंट वहां पे डायक्लीशियन लेता है तो उसके बाद जो राजवंश होते हैं उनकी महत्वाकांक्षा बढ़ जाती है। ठीक है, वो बाकी राज्यों को हथियाना चाहते हैं, उनकी सीमाओं में आपस में युद्ध होना शुरू हो जाते हैं, इस तरह से चीजें चलती हैं। अब क्या होता है कि उनके प्रशासन व्यवस्था जो होती है, जो इस तरह से तीन भागों में बांटा गया था, चार भागों में बांटा गया था, उसको धीरे धीरे करके समाप्त कर दिया जाता है। ठीक है, समाप्त करने के साथ साथ में प्रशासन व्यवस्था को जो ये चार भागों में बांटने वाला था वो समाप्त कर जाता है। राजधानी जो इनकी थी उसको परिवर्तित कर दी जाती है, दूसरी जगह इसकी राजधानी बनाई जाती है। नए शहरों का निर्माण किया जाता है, अलग अलग तरह के नए शहर बसाए जाते हैं। ठीक है, राज्य के अंदर में ईसाई धर्म का प्रसार किया जाता है। जो राज्य था वो रोमन साम्राज्य, उसके अंदर में ईसाई धर्म का प्रसार किया जाता है। ईसाई धर्म का प्रसार के पीछे एक डर भी देखने के लिए मिलता है कि डर था लोगों उसके अंदर में डर क्या देखने के लिए मिलता है कि जो वहाँ के शासक थे उन्होंने ये देखा कि अगर हम ईसाई धर्म का प्रसार नहीं करेंगे, अगर हम ईसाई धर्म को नहीं बढ़ाएंगे, तो कहीं हमारा जो विपक्ष के लोग हैं वो अगर ईसाई धर्म से मिल गए तो हमारी सत्ता वहाँ से छीन जाएगी, ठीक है। तो उन्होंने क्या किया, उससे पहले जो अगर विपक्ष ये करने वाली है तो उससे पहले हम कर देते हैं। और ईसाई धर्म का उन्होंने विस्तार करने के साथ साथ अपने साम्राज्य का ही विस्तार किया। जैसे जैसे ईसाई धर्म का विस्तार हुआ उसी तरह से साम्राज्य का विस्तार हुआ। तो ये हमें देखने के लिए मिलता है। तीन सौ इक्यानवे में, थ्री नाइन वन में, ठीक है, तीन सौ इक्यानवे में क्या होता है, थियो जो थियोदोसियंस थियोदोसियंस करके एक शासक बनता है, रोमन साम्राज्य का नया शासक आता है। और इसके मृत्यु के पश्चात में इसके जो बच्चे होते हैं, दो बच्चे होते हैं, दोनों लड़के क्या करते हैं, आपस में रोमन साम्राज्य को दो पार्ट में बांट लेते हैं। पहले देखो डायक्लीशियंस आया था तो उसने इसको चार पार्ट में बांटा, चार पार्ट में उसकी मृत्यु तीन सौ छह में होती है। उसके बाद में वो वापस से एक में विलय कर लेते हैं, इस प्रशासन को वो मानने से इनकार कर देते हैं, प्रशासन व्यवस्था को सारे सम्राट। और उसके बाद में तीन सौ इक्यानवे में क्या होता है, थियोदोसियंस करके एक राजा बनता है, शासक बनता है थियोदोसियन। और ये क्या करता है, इसकी मृत्यु होती है कुछ समय के बाद। जब मृत्यु होती है तो इसके दो लड़के होते हैं और दोनों रोमन साम्राज्य को टोटल दो पार्ट में डिवाइड कर देते हैं और उसके बाद उनको उसका विस्तार करते हैं। यहाँ पे चौथी से पांचवी शताब्दी के बीच में, यहाँ पे जैसे अब टाइम पीरियड आगे बढ़ता है, चौथी से पांचवी शताब्दी के बीच में आक्रमण शुरू हो जाता है रोमन साम्राज्य के ऊपर में, जिसमें सबसे पहला आक्रमण है एशियाई कबीलों का होता है, फिर हुनों का आक्रमण होता है और उनकी जो व्यवस्था होती है धीरे धीरे चरमराने लगती है, गिरने लगती है, टूटने लगती है अर्थव्यवस्था उनकी, ठीक है। यहाँ पर जो उनकी नागरिक प्रशासन व्यवस्था था उसमें पिरामिड का था, जैसे ये पिरामिड के आकार में उनकी नागरिक व्यवस्था थी, जिसमें सबसे नीचे निम्न वर्ग दास ऐसे करके इस तरह से बना होता था, ऊपर में सबसे ऊपर में सम्राट होता था, ठीक है, और नीचे में ऐसे करते हुए दासों तक आता था, दास हो गया, किसान हो गए, निम्न वर्ग हो गया, मतलब इस तरह से पूरा बना हुआ था, दास, निम्न वर्ग, किसान, अभिजात, ठीक है, और अधिकारी जो सेनाधिकारी होते थे वो जो होते थे वो, उसके बाद में नौकरशाही सेनाधिकारी, ऊपर में सम्राट, इस तरह से उनका पिरामिड आकार उस बने हुए थे, ठीक है। खास पदों पे राजाओं की सहायता से जो उनके निजी लोग होते थे उनकी नियुक्ति की जाती थी, ठीक है। नागरिक व्यवस्था बहुत महत्वपूर्ण थी, ठीक है। अगर मैं बात करूँ वहाँ पे अनाज की पूर्ति हो गई, पुलिस हो गया, ठीक है, नागरिक व्यवस्था हो गया, अनाज व्यवस्था हो गया, और दूसरी जो चीज़ें होती थी उसके अंदर में जो मेट्रोपोलिस होती थी, मेट्रो के मतलब जो उस शहर के अंदर में जो लोगों की नियुक्ति की जाती थी राजा द्वारा, वो बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते थे। मतलब एक तरह से पद दिया जाता था कि आपको ये काम करना है, अनाज की आपूर्ति देखनी है, ठीक है, किसी तरह की आपदा है तो उसको मैनेज करना है, नागरिक व्यवस्था को कायम करना है, कानून व्यवस्था को कायम करना है, तो इस तरह की चीज़ें यहाँ पे मेट्रोपोलिस के अंदर में देखा जाता था, ठीक है, समझ में आता है। यहाँ पे प्रशासन द्वारा राज्य अध्यक्षों की नियुक्ति की जाती थी। एक तरह से जो क्वेस्टर होते थे, क्वेस्टर करके एक पद होता था जिस जिसका नाम एक तरह से खजांची, जो खजाने की देखभाल करता था, एक तरह से कैशियर होता था जिसको क्वेस्टर कहा जाता था, ठीक है। और प्रांतों के अंदर में प्रशासन जो प्रशासन जो होता था राज अध्यक्षों के हाथ में हुआ करता था। जैसे राजा के द्वारा एक राज अध्यक्ष की नियुक्ति की जाती थी और प्रांतों के अंदर में छोटे छोटे जो प्रांत होते थे उसके अंदर में उसका जो राज अध्यक्ष होता था उसके हाथ में उसकी प्रशासन व्यवस्था होती थी। जैसे भारत के अंदर में क्या होता है, अलग अलग राज्य और राज्य के जो व्यवस्था होती है वो राज्यपाल और सीएम के हाथ में होता है। तो उसी तरीके से यहाँ पे भी चीज़ें देखी जाती हैं। दूसरा चीज़ समझ, दूसरा सेगमेंट जो हमने पढ़ा वो समझ में आया होगा दोस्तों, I hope so आपको। अगर फिर भी कहीं पे डाउट हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, कोई डाउट नहीं है उसमें। हर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे मैं मिल जाऊंगा आपको, डिस्क्रिप्शन में जाइए, वहाँ पे लिंक दिया हुआ है, वहाँ से आप अपना डाउट क्लियर कर सकते हैं। हमारे दूसरा सेगमेंट खत्म हो जाता है। तीसरे सेगमेंट की मैं बात करूँ तो तीसरे सेगमेंट के अंदर में हम पढ़ने वाले दास व्यवस्था के बारे में, निम्न वर्ग और दास व्यवस्था के बारे में, सामाजिक संरचना के बारे में। दोस्तों देखो, रोमन साम्राज्य की जो सामाजिक संरचना है वो बहुत इंपॉर्टेंट मानी जाती है। हमेशा इसमें से एक ना एक क्वेश्चन बनता है रोमन साम्राज्य की सामाजिक संरचना का। सामाजिक संरचना की अगर मैं बात करूं तो रोमन साम्राज्य की सामाजिक संरचना पिरामिड आकार था, पिरामिड के आकार का था। पिरामिड के आकार का किस प्रकार से? सबसे नीचे में आता था दास, ठीक है, दास। उसके ऊपर में आता था निम्न वर्ग, उसके ऊपर में आता था किसान, उसके ऊपर में आता था मतलब किसान के बाद में आपके नौकरशाही व्यवस्था वाले जो होते थे अभिजात, वो आ जाते थे। उसके ऊपर में आ जाता था पादरी, पादरी के ऊपर में आता था सम्राट, जो राजा होता था वो। इस तरह से पूरा वो बटा हुआ था। अब देखो, दास सबसे नीचे होते थे, ठीक है, और उसके दासों से ऊपर होते थे निम्न वर्ग, ठीक है, जिसमें किसान विसान सब आ जाते थे, निम्न वर्ग किसान ये सारे आ जाते थे। अलग अलग जो छोटे मोटे व्यापारी होते थे वो सारे इसमें आ जाते थे। उसके ऊपर में होता था जो नौकरशाही व्यवस्था वाले लोग हुआ करते थे, अधिकारी होते थे, बड़े बड़े अधिकारी होते थे, वो आते थे यहाँ पे। और उससे ऊपर में होता था पादरी। पादरी कौन होता था? तो जो चर्च का जो अधिकारी होते थे, ईसाई धर्म का विस्तार हुआ तो उस तरह से जो चर्च के अधिकारी होते थे उनको उसमें रखा गया। और सबसे ऊपर में टॉप पे होता था सम्राट राजा, ठीक है, जो किंग है उसको सबसे ऊपर में यहाँ पे रखा जाता था। तो इस तरीके से इनकी पूरी व्यवस्था थी और ये चलता है इस प्रकार से। अब देखो, इस व्यवस्था के अंदर में क्या होता है, दास को सबसे नीचे माना जाता है। और दास के साथ में क्या था, यहाँ पे दास को एक वस्तु के समान रोम के अंदर में समझा जाता था। दास को कोई भी व्यक्ति खरीद सकता था, ठीक है, खरीदा जा सकता था, बेचा जा सकता था दासों को। साथ साथ के अंदर में दासों को एक तरह से वस्तु के समान माना जाता था, खरीद फरोख्त पे रोक नहीं होती थी, ठीक है। दासों से कृषि कार्य करवाए जाते थे, घर के कार्य, कृषि के कार्य करवाए जाते थे। आपने इलेवन ट्वेल्थ के अंदर में इकोनॉमिक्स अगर पढ़ी होगी तो आपने डिमांड एंड सप्लाई पढ़ा होगा, जिसके अंदर में अगर डिमांड बढ़ती है तो सप्लाई कम हो जाती है, ठीक है। रेट जो किस तरह से बढ़ता घटता है वो आपने देखा होगा। तो दासों की अगर संख्या कम होती थी तो इनके जो मूल्य होते थे, रेट होते थे, वो इंक्रीज होते थे। अगर दासों की संख्या बढ़ती थी तो मूल्य जो होते थे वो डिक्रीज होते थे। तो इस तरीके से यहाँ पे दास व्यवस्था यहाँ पे देखा जाता है, ठीक है। साथ साथ के अंदर में अगर मैं शुरू से अगर मैं बात करूँ, यहाँ पे सबसे पहले मैं निम्न वर्ग को समझाऊँ आपको, क्लियर करूँ कि निम्न वर्ग क्या है। तो निम्न वर्ग आमतौर पर कृषि व्यवस्था के लिए रखा जाता था, ठीक है। कृषि व्यवस्था का शासन कार्य के लिए निम्न वर्गों की नियुक्ति की जाती थी। और निम्न वर्गों की नियुक्ति उच्च जो अधिकारी हुआ करते थे उनकी सेवा के लिए भी निम्न वर्गों की नियुक्ति की जाती थी।
निम्न वर्ग के अंदर में कृषि सबसे बड़ा वर्ग था, कृषक जो था वो सबसे बड़े वर्ग के तौर पे देखा गया। निम्न वर्ग के साथ साथ में वो बेगार का भी काम करते थे। अब बेगार क्या होता है, ठीक है, बेगार मतलब बेगार, बेगार मतलब क्या होता है, बिना पैसे का कोई काम करना, बेगार बिना पैसे का, ठीक है। तो बेगार के कार्य भी वो करवाया करते थे। साथ साथ में उच्च वर्ग की सेवा के साथ साथ वो बेगार का भी काम करते थे। जो निम्न वर्ग होता था उच्च वर्ग की सेवा के लिए भी उनकी नियुक्ति की जाती थी कि भाई आपको इसकी सेवा करनी है, और बेगार के कार्य भी उनसे करवाते थे, बिना कोई मजदूरी दिए ऐसे कार्य करवाते थे। निम्न वर्ग के अंदर में मजदूर भी शामिल थे, अलग अलग तरह के मजदूर को भी उसमें रखा गया। कृषि कार्य को छोड़कर वो निम्न वर्ग जो था धीरे धीरे शहर की ओर विस्थापित होता है, वहां पे मजदूरी करने का प्रयास करना शुरू कर देता है। निम्न वर्ग के अंदर के अंदर में किसान, चर्च और मतलब किसान जो किसान, चर्च और शहर में मजदूरी करने लगे। जो निम्न वर्ग था जब विस्थापित होता है, कृषि व्यवस्था को छोड़कर जब विस्थापित होता है तो किसानों के किसान किसानी करते हैं, कुछ किसानी में लग जाते हैं, मतलब खेती करने लगते हैं, कुछ सेना में जाना चाहते हैं, कुछ चर्च में लग जाते हैं और कुछ शहरों में मजदूरी करने लगते हैं। तो इस तरह से अलग अलग जगह पे ये निम्न वर्ग हमें देखने के लिए मिलता है, ठीक है। निम्न वर्ग के अंदर मैं बात करूँ तो किसान आते हैं, ठीक है, मजदूर आते हैं, कुम्हार आते हैं, शिक्षक आते हैं। कुम्हार कौन होता है? जो मटके वटके का काम करता है, बर्तन का काम करता है, उसे कुम्हार बोलते हैं, ठीक है। शिक्षक आते हैं, ठीक है, बाजीगर आते हैं जो मतलब एक तरह का जुआ हुआ खेलते थे वो चीज़ें, वेश्याएं जो वेश्यावृत्ति करते थे, छोटे मोटे व्यापार करते थे, ठीक है, तो उनको भी निम्न वर्गों में रखा जाता था। रोमन साम्राज्य की जो स्थिति थी बहुत अच्छी नहीं थी इन सब चीज़ों को लेकर, रोम निम्न वर्ग को लेकर, दास व्यवस्था को लेकर उतनी अच्छी नहीं थी, ठीक है। राजशाही के द्वारा जो वर्गों का होता था शोषण किया जाता था, जो राजशाही व्यवस्था था, जो ऊपर के जो तीन क्लास थे उनके द्वारा निम्न वर्गों का शोषण किया जाता था, जिसमें किसानों से अधिक कर वसूला जाता था शोषण के अंदर में, ठीक है, किसानों के ऊपर टैक्स का बोझ लादा जाता था, मजदूरों से बेगार करवाया जाता था, बिना पैसे का ही कार्य करवाया जाता था। अगर मैं अब दासों की बात करूं तो दासों की स्थिति भी कुछ ज़्यादा खास नहीं थी, बहुत ज़्यादा दयनीय मानी जाती है। दासों से कड़ी मेहनत करवाया जाता था, ठीक है, कड़ी मेहनत के साथ साथ उसमें मेहनत में क्या करवाया जाता था, तो कृषि जैसे कार्य, कृषि जैसे कार्य जो होते थे दासों के हाथ में दिया जाता था। अब जैसे जिसके पास बड़े बड़े खेत हैं तो वो दस बारह दास खरीद के लाता था और उन खेतों के अंदर में दासों से कृषि करवाता था, ठीक है, खेती करवाता था। रोमन उत्पादन में जो एक बहुत बड़ा योगदान था, रोमन जो प्रोडक्ट्स बनते थे, रोमन उत्पादन का जो प्रोडक्ट बनते थे उसमें एक बहुत बड़ा योगदान दासों का यहाँ पे माना जाता था, ठीक है। अभिजात वर्ग क्यों उसका बहुत ज़्यादा रूल करते हैं, पूरे उसको लीड करते हैं अभिजात वर्ग का, यहाँ पे ये देखने के लिए मिल जाता है। कानून व्यवस्था के अंदर में दासों को अपनी संपत्ति मानी जाती थी। जो कानून व्यवस्था था रोमन साम्राज्य का, उसके अंदर में दासों को दासों को उनके शासकों की संपत्ति के तौर पर देखा जाता था, ठीक है। दासों के रख रखाव थोड़ा महंगा पड़ता था, ठीक है। रख रखाव महंगा कैसे पड़ता था कि आप दास हैं आपके पास, मतलब आपके मान लो आप दास बेचते हो, ठीक है, आप दास बेचते हो, आपके पास सौ दास हैं, तो भाई मैं अगर खरीदने जा रहा हूँ तो मैं अच्छा सा हेल्दी स्वस्थ दा, दासी तो देखूंगा ना, सुंदर स्मार्ट, ऐसा तो नहीं देखूंगा जो खराब हो, ठीक है। तो मैं मतलब लोग क्या होते थे कि जो दास बेचने का कार्य करते थे तो उनको कई बार महंगा पड़ता था दास बेचने का कार्य, ठीक है, रख रखाव उनका महंगा पड़ता था, ठीक है, समझ में आता है। मालिकी संपदा के तौर पे दासों का मतलब स्टार्टिंग होता है और धीरे धीरे कानून व्यवस्था के अंदर में उनको बसने के लिए जगह जमीन देना स्टार्ट किया गया, उनको संपत्ति बढ़ाई गई, एक तरह से संपत्ति भी थोड़ी सी दी गई कि आप अपना रह सकते हो, कर सकते हो, ठीक है, गुजर बसर करने के लिए ज़मीन भी दी गई, संपत्ति भी होनी चाहिए, ये चीज़ें की गई, ठीक है। तो ये पूरा दास व्यवस्था यहाँ पे हमारी सामाजिक संरचना जो मैंने बताया आपको, यहाँ पे आपको समझ में आया होगा रोमन साम्राज्य के अंदर में। तीसरा जो टॉपिक था ये इस तरह से क्लियर हो जाता है। चौथा टॉपिक की अगर मैं बात करूँ तो वहाँ पे आ जाता है धर्म का विस्तार, ठीक है, ईसाई धर्म। अगर मैं ईसाई धर्म की बात करूँ तो ईसाई धर्म, रोमन साम्राज्य में ईसाई धर्म की स्थापना हुई, ठीक है, मतलब एक तरह से जो रोमन साम्राज्य था, रोमन साम्राज्य के अंदर में जो ईसाई धर्म की जो स्थापना था, स्थापना का जो मेन कारण था, उसका मेन कारण बनता है डर, ठीक है। जो शासक थे, देखो वापस से मैं आपको कंफ्यूज हो रहे होगे शायद, I hope so, क्योंकि मैं थोड़ा सा बोलने में यहाँ पे कंफ्यूजन था। देखो चौथा टॉपिक हमारा रोमन साम्राज्य के अंदर में मतलब जो ईसाई धर्म का विस्तार किस प्रकार से है वो ये हम पढ़ रहे हैं। अब रोमन साम्राज्य के अंदर में ईसाई धर्म की हम बात करते हैं तो रोमन साम्राज्य के अंदर में ईसाई धर्म आया कैसे, तो ईसाई धर्म की स्थापना के पीछे एक सबसे बड़ा कारण देखा जाता है डर, ठीक है। डर किस प्रकार का, तो जो भी शासक बना रोमन साम्राज्य का, उन शासकों के मन में डर था कि इनके जो विपक्ष के लोग हैं कहीं ये ईसाई धर्म का फायदा उठाकर इनके खिलाफ ना हो जाए, ठीक है, और इनके सत्ता में परिवर्तन ना कर दें। तो इस तरह की चीज़ें यहाँ पे थी। लोगों के मन में क्या था, डर था, ठीक है, उनके शासकों के मन में डर था, इसके कारण से यहाँ पे ईसाई धर्म की स्थापना की जाती है। रोमन शासकों को ऐसा प्रतीक हुआ कि कहीं ये ईसाई विद्रोही, ईसाई जो लोग हैं विद्रोही बनकर उनके खिलाफ ना उतर जाएं, तो इसके कारण से उनको सपोर्ट किया और उसके विस्तार में योगदान दिया। और ईसाई धर्म के विस्तार के साथ साथ यहाँ पे रोमन साम्राज्य का भी विस्तार देखने के लिए मिलता है, ठीक है। जैसे जैसे ईसाई धर्म का विस्तार हो रहा था उस तरह से रोमन साम्राज्य का भी विस्तार होता है। रोमन साम्राज्य के भी लोगों में ईसाई धर्म की मतलब अपनाना स्टार्ट किया, ठीक है, उसके खिलाफ उसके प्रति उन्होंने प्रेम भावनाएं लाना स्टार्ट किया और धीरे धीरे सरकार ने भी इसके अंदर में मदद की, जो प्रशासन व्यवस्था थी उसने भी आगे बढ़ चढ़कर रोमन ईसाई धर्म का विस्तार का हेल्प किया। तीसरी शताब्दी के अंदर में जो धर्म था वो साम्राज्य के अंदर में काफ़ी लोकप्रिय हो गया, ईसाई धर्म काफ़ी ज़्यादा लोकप्रिय देखा गया, ठीक है। रोमन साम्राज्य का जो व्यापक विस्तार ईसाई धर्म के व्यापक स्तर पर विस्तार के कारण से ही माना जाता है, ठीक है। जिस तरह से रोमन साम्राज्य का विस्तार होता रहा उसी तरह से रोमन ईसाई धर्म का विस्तार हो रहा था। तो एक तरह से ये कह सकते हैं कि चाहे आपका राज्य का विस्तार हो तो भी ईसाई धर्म का विस्तार हो रहा था, अगर ईसाई धर्म का विस्तार हो रहा है तो राज्य का भी विस्तार हो रहा है, ये यहाँ पे माना गया, ठीक है। धर्म मतलब यह धर्म साम्राज्य का राजधर्म बनना आगे चलकर जो होता है इसको राजधर्म घोषित कर दिया जाता है कि ये मेन जो धर्म है वो हमारे राज्य का ये है, ईसाई धर्म है। जहाँ जहाँ रोमन साम्राज्य थे वहाँ वहाँ पे ईसाई धर्म का विस्तार होता गया, ठीक है। रोमन साम्राज्य अगर कहीं दूसरी जगह पे जाके बसते थे तो वहाँ पे भी ईसाई धर्म का प्रचार प्रसार स्टार्ट हो जाता था। धर्म में विस्तृत, धर्म को थोड़ा धीरे धीरे विस्तार किया गया, बहुत ज़्यादा विस्तार किया गया और ईसाई धर्म में ही साम्राज्य को काफ़ी ज़्यादा लोकप्रिय, जो रोमन साम्राज्य उसको लोकप्रिय बनाने बनने का पीछे कारण भी क्या रहा कि ईसाई धर्म, क्योंकि इसका विस्तार बहुत बड़े स्तर पर किया जाने लगा, ठीक है। और जो रोमन राज्य की दमनकारी नीति थी उसके बाद भी तीसरी चौथी शताब्दी के बाद भी ईसाई धर्म का फैलाव शुरू हो गया और वो फैलता गया और आगे चल के बहुत वो विस्तार उसका होता है दोस्तों।
ठीक है, समझ में आता आया होगा आपको। ठीक है, अगर कहीं पे कंफ्यूजन है तो आप उसको क्लियर कर सकते हो बाद में कमेंट करके। ठीक है, एक यहाँ पे मैं आपको चीज़ें सजेस्ट करूँ तो मैंने बहुत सारे टॉपिक्स इसके अंदर में छोड़े हैं। रीज़न ये है कि छोटे छोटे टॉपिक्स हैं, बट कई बार क्वेश्चंस बन जाते हैं और आपको नॉलेज होना चाहिए किस प्रकार का। जैसे मैंने यहाँ पे न्यायिक व्यवस्था के बारे में ज़्यादा नहीं बताया, थोड़ा सा बताया कि किस प्रकार की न्यायिक व्यवस्था थी, कानून व्यवस्था क्या था, ठीक है, ये मैंने बताया। तो आपको थोड़ा सा इसके बारे में पढ़ना है कि न्यायिक व्यवस्था किस प्रकार का था यहाँ पे। ठीक है, मैंने यहाँ पे रोमन साम्राज्य की अर्थव्यवस्था नहीं बताया क्योंकि इनकी अर्थव्यवस्था की अगर हम बात करें तो मेनली कृषि को देखा जाता है सोर्स के तौर पर, दासों के थ्रू वो व्यापार करते थे। ठीक है, व्यापार के लिए वो समुद्री मार्ग का उपयोग करते थे, सड़कों को उन्होंने बहुत ज़्यादा विस्तृत किया जिसके कारण से वो व्यापार के लिए आने जाने का एक तरह का यातायात का साधन समझते थे। ठीक है, जल मार्गों का भी उपयोग किया जाता था और एक जगह से दूसरी जगह व्यापार के लिए जाते थे। कई जगह के प्रमाण भी वहाँ पे हमें देखने के लिए मिलते हैं। तो इस तरह की चीज़ें यहाँ पे हमें पता चलती है। ठीक है, समझ में आता है अर्थव्यवस्था के बारे में। यहाँ पे बाकी यहूदी धर्म हो गया, आरंभिक संप्रदाय, धार्मिक संप्रदाय क्या थे, ठीक है, यहाँ पे रोमन साम्राज्य का ईसाई धर्म का प्रचार, तो इनमें मैंने ज़्यादा नहीं बताया, बस थोड़ा सा जो आपको कॉन्सेप्ट समझ में आना चाहिए, जो बुक के लिए यूजफुल है, मैंने उसको यहाँ पे यूज़ किया है। तो आपके लिए सजेशन ये है कि एक बार ये वीडियो देखने के बाद, पूरी वीडियो अगर देख लेते हो तो एक बार आप रफली इस चैप्टर को स्टडी कर लीजिएगा, जिससे आपको ये चीज़ें समझ में आए। तो फ्रेंड्स, आप सबसे रिक्वेस्ट है, अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आ रही है, अगर आपको अच्छा लग रहा है, अगर वैल्यूबल है हमारी वीडियो, आपको समझ में आ रहा है, तो हमारे The e nub चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, अपने सभी दोस्तों तक शेयर करें, सभी दोस्तों तक पहुंचाएं वीडियो को। और सब्सक्राइब के बगल में ही एक ज्वाइन का बटन है दोस्तों, आप चाहें तो वहाँ पे ज्वाइन भी कर सकते हैं, जिससे और भी बेनिफिट जो है चैनल के आपको वो मिल सकते हैं। ठीक है, कई तरह के क्यूज होते हैं उसके अंदर में जो सब्सक्रिप्शन वाले लोग होते हैं वही पार्टिसिपेट कर सकते हैं। आपके Exam में भी कई बार हेल्पफुल होंगे वो। ठीक है, ज़्यादा बड़ी पेमेंट करनी नहीं होती, उनतीस रुपये की पेमेंट होती है। ठीक है, तो आप उसको ज्वाइन भी कर सकते हैं। तो friends, thank you so much for watching me, thank you so much for listening me, bye bye, take care, all the best.